Hello students, welcome to hello biology. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर को, और उसमें हमने ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में उसका एक परिचय जाना था, उसकी कुछ स्टेप्स को जाना था। तो उन्हीं स्टेप्स को डिटेल में समझने से पहले हमारा जानना जरूरी है पूरे अच्छे तरीके से मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, ताकि हम उन स्टेप्स को अच्छे से समझ पाए। तो आज हम स्टार्ट करेंगे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। पुरुष का जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वह उसके पेल्विक रीजन में लोकेटेड होता है। ध्यान रखिए कहाँ लोकेटेड होता है, पेल्विक रीजन में, जिसके अंतर्गत एक पेयर ऑफ टेस्टीज आता है, एसेसरी डक्ट, ग्लैंड और एक्सटर्नल जेनिटेलिया आते हैं। आज हम बात करेंगे टेस्टीज की, यानी कि ये वाला लेक्चर पूरी तरीके से किसके बारे में है, टेस्टीज के बारे में। तो जो टेस्टीज है वह एब्डोमिनल कैविटी के बाहर एक पाउच अथवा थैली में स्थित होती है, जिसे हम स्क्रोटम कहते हैं। तो टेस्टीज एब्डोमिनल कैविटी के बाहर एक पाउच में स्थित होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्क्रोटम। अब बात करते हैं कि ये एब्डोमिनल कैविटी के बाहर स्क्रोटम में क्यों स्थित होती है, क्योंकि स्क्रोटम जो है वो टेस्टीज को दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड कम तापमान प्रदान कम कराता है एज कंपैरेटिवली एब्डोमिनल कैविटी के, जो कि स्पर्म के प्रोडक्शन के लिए आवश्यक होता है। स्पर्म यानी कि मेल गैमीट के प्रोडक्शन के लिए हमें कम तापमान की जरूरत होती है एज कंपैरेटिवली एब्डोमिनल कैविटी के। ठीक है, अब बात करते हैं टेस्टिस के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की, यानी कि उसके साइज और शेप की। तो जो टेस्टी है एक वयस्क पुरुष में प्रत्येक टेस्टी जो है वो ओवल शेप की होती है, जिसकी लंबाई लगभग चार से पाँच सेंटीमीटर और चौड़ाई दो से तीन सेंटीमीटर होती है। अब आते हैं इसके इंटरनल स्ट्रक्चर पर। तो प्रत्येक टेस्टी में लगभग दो सौ पचास कंपार्टमेंट अथवा कक्ष होते हैं, जिन्हें टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। और प्रत्येक, ध्यान रखिए, और प्रत्येक टेस्टिकुलर लोब्यूल में दो से तीन कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं। कितने? दो से तीन कॉइल्ड शेप सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं। स्पर्म का प्रोडक्शन एक्चुअली में इन्हीं के अंदर होता है।
और प्रत्येक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के भीतर दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, जिनमें से एक प्रकार की कोशिका को हम स्पर्मेटोगोनिया अथवा मेल जर्म सेल कहते हैं और दूसरे प्रकार की कोशिका को हम सिस्टोली सेल्स कहते हैं। जो स्पर्मेटोगोनिया है, जब उनमें डिवीजन होता है, मियोसिस होती है, तो उसके उपरांत स्पर्म यानी कि मेल गैमीट का निर्माण होता है, जबकि जो सिस्टोली सेल है वो इनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराती हैं। अब बात करते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाहर के रीजन की। तो सेमिनिफेरस जो ट्यूब्यूल है उसके बाहर के रीजन को इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं, जिनमें छोटी ब्लड वेसल्स होती हैं और इंटरस्टिशियल सेल जिनको हम लाइडिंग सेल्स भी कहते हैं। लाइडिंग सेल्स का मुख्य काम होता है टेस्टिकुलर हार्मोन को सिंथेसाइज करना, जिन्हें हम एंड्रोजन कहते हैं। तो बच्चों, आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर भी। तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। अलविदा दोस्तों।